वेल कम बैक ऑन माई चैनल मैंचवित पाजिक हम लोगों ने प्रीविस हम लोग क्या पढ़ रहेते तेस्ट ओफ डिविस्विलिटी टि रूल तो हम आपको पहले ही बता चुके divisibility rule का use क्या है ठीक है divisibility rule हम लोग क्यों use करते हैं यह हम आपको पहले बता चुके हैं फिर हम लिए divisibility by कुछ rules भी देखे 2 का देख चुके थे कि अगर last में even number हो ठीक है जिस भी number के end में 0, 2, 4, 6, 8 हो तो वो divisible होता है 2 से ठीक है फिर 10 का देखा था जिस भी number के end में 0 हो वो 10 से divisible है जिस भी number के end में 0 या 5 हो वो 5 से divisible है 3 और 9 का भी बताया था कि अगर मालो कोई number दिया है तो उसके सारे digits को add कर लेंगे 3 के लिए सारे digits को add कर लेंगे और जो sum आए जैसे एक बार फिर से देख लेंगे 873 क्या ये 3 से divisible है या नि तो हम लोग क्या करेंगे सारे digits को add करेंगे 8 प्लस 7 प्लस 3 8 प्लस 7 प्लस 3 18 18 जो आया जो sum आया सारे digits को add करने के बाद जो sum आया क्या वो 3 से divisible है अगर है यानि sum 18 आया 18 3 से divisible होगा तो हां ये 873 भी 3 से divisible होगा ठीक है उसी तरीके से 431 था तो इसके सारे digits को add कर लेंगे 4 प्लस 3 प्लस 1 को add कर लिया 8 आया और 8 जो है 3 से divisible नहीं है नहीं है ना 8 is not divisible by 3 तो जिस कारण से 431 is also not divisible by 3 clear उसी तरीके से same to same 9 के साथ था condition 1873 क्या ये 9 से divisible है या नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे सारे digits को add कर लेंगे 18 आया इस number के सारे digits को add करेंगे तो जो आये sum उसे क्या करेंगे 9 से divide कर लेंगे अगर completely divisible है तो हाँ वो divisible है वो number भी divisible होगा 9 से तो कहने का sense 8 और 3 में क्या है कि इसके sum को 3 से अगर कहा जाए तो 3 से sum को divide करेंगे 9 वाले में कहा जाए sum तो 9 से divide करके चेक करेंगे ठीक है फिर हम लोगोंने 4 का भी पढ़ा था 4 का क्या था कि कोई भी number दियावा है उसके last दो डिजिट को देखेंगे जैसे 4 का क्या था 7,000 इतना ये पूछा कि क्या ये 4 से divisible है तो हम बस कितना भी बड़ा number उससे कोई ले ना देना नहीं हमें last के 2 डिजिट लेने 16 क्या 4 से divisible है हाँ है 4 ताइम में है ना तो 4 ताइम में ये divisible है it means ये भी number 4 से divisible है ठीक है अब आते हैं हम लोग 8 का देखेंगे ठीक है तो ध्यान देना a number is divisible by 8 कोई भी number 8 से divisible होगा if the number formed by its last 3 digits is divisible by 8 कहा गया कोई भी number 8 से तभी divisible होगा अगर उस number का last का 3 digits 8 से divisible होगा तो जैसे 19,824 ये क्या पूछा जाए क्या ये 8 से divisible है हमने क्या करना है बस last के 3 digits लेने है क्या लेने last के 3 digits last का 3 digits क्या 824 और इससे चेक करना है की 8 से divisible है या नहीं है 8 से divisible है ठीक है 24,0,3 वार में बस चेक करना ये 8 से divisible 24 और इस time में divisible है ठीक है तो हाँ अगर ये divisible है 3,8 से last का 3 digits तो it means ये पूरा का पूरा भी 8 से divisible है clear अगर last का 3 digits divisible नहीं होता तो इसका मतलब ये number divisible नहीं होता is that clear जैसे एक और question जैसे दिया गया ये 6,343 8 से divisible है या नहीं है पूछा जा तो हम क्या करेंगे last के 2 digits को लेके 4 से divide करते थे अगर last का 2 digits 4 से divisible है तो वो जो दिया वा number वो 4 से divisible होगा उसी तरीके से 8 के case में ठीक है लेकिन 8 के case में last का 3 digit लेंगे ठीक है last का 3 digit लेंगे उसको 8 से divide करेंगे और 8 से अगर last का 3 digit divisible है तो सोचो वो पूरा का पूरा number divisible है otherwise नहीं है clear चलिए अब आते हैं 6 12 and 15 के case में देखो 6 हो 12 हो और 15 हो जैसे देखो 6 का सबसे पहले a number is divisible by 6 if it is divisible by 2 as well as 3 कोई भी number कोई भी number ठीए divisible तभी होगा 6 से अगर वो number 2 से भी divisible हो यानि 2 का भी divisibility rule फालो करें और 3 का भी divisibility rule फालो करेगा तो वो number 6 से भी divisible होगा is it clear जैसे जैसे दिया है मालो 3360 ओके तो हमने 2 का divisibility rule देखना है कि यह दोनों का divisibility rule sense क्या मतलब है कहा गया कि 3360 क्या 3 से डिविजिबल है स्वारी 6 से डिविजिबल है या नहीं है चेक करना है तो हमें क्या करना है 6 का divisibility rule क्या है कि कोई नंबर अगर 2 का भी rule follow कर रहा है और 3 का भी डिविजिबल कर रहा है तो it means वो नंबर जो है वो 6 से भी डिविजिबल होगा तो देखो 3360 के लास्ट में क्या है जीरो जीरो इवेन नंबर है यानि यह 2 का rule रूल फॉलो कर रहा है अब 3 क्या रूल फॉलो करने के लिए क्या करेंगे 3 प्लस 3 प्लस 6 प्लस 0 3 प्लस 3 6 6 प्लस 6 9 12 12 प्लस 0 12 तो यह जो 12 है क्या यह 3 से डिविजिबल है हां है फॉल टाइम है इट मैंस 330 यह 3 से न बीजिबल है है न ठीके अगर यह 2 का और 3 का दोनू का रूल दिविजिबलीटे रूल फॉलो कर ले तो यह 6 से वी डिविजिबल होगा अगर मान लो ये number 2 का divisibility rule follow कर रहा है और 3 का divisibility rule follow नहीं कर रहा तो it means ये number 6 divisible नहीं है clear मतलब आपको दोनों के rule follow करने चाहिए अगर दोनों में से किसी एक का rule follow कर रहा है और दूसरे का नहीं कर रहा means वो number 6 divisible नहीं है clear तो समझा गया कि किसी भी number को 6 से divisible होने के लिए given number को 6 से divisible होने के लिए वो 2 का भी rule follow करना चाहिए और 3 से भी का भी rule follow करना चाहिए तब वो 6 से divisible होगा उसी तरीके से 12 में क्या है a number is divisible by 12 if it is divisible by 3 as well as 4 कोई भी number 12 से तभी divisible होगा अगर वो number 3 से भी divisible होगा और 4 से भी divisible होगा जैसे मान लो दिया है कि 3360 क्या 12 से divisible है या नहीं तो हमें क्या करना है कि 12 से divisible होने के लिए किसी number को किसका किसका rule follow करने पड़ेगा 3 का और 4 का भी तो 3 का divisibility rule क्या है add करेंगे सारे digits को 3 प्लस 3 प्लस 3 6 12 12 प्लस 0 12 12 क्या 3 से divisible है हाँ है तो यह 3 का rule follow कर रहा है और 4 के लिए क्या follow नहीं चाहिए 60 last के दो digit last के दो digit को 4 से divide करके देख लेंगे 5 time divisible यानि यह completely divisible है 15 time में तो यानि यह 4 का भी divisibility rule follow कर रहा है it means अगर यह number 3 का भी divisibility rule follow कर रहा है और 4 का भी divisibility rule follow कर रहा है it means यह number 12 से divisible है clear उसी तरीके से 15 के case में ठीक है a number is divisible by 15 if it is divisible by 3 as well as 5 कोई भी number 15 से divisible होगा अगर वो 3 से भी divisible है and 5 से भी divisible है clear कोई भी number आपका 15 से कब divisible होगा अगर वो 3 का भी rule follow कर रहा है और 5 का भी rule follow कर रहा है तो वो number 3 से sorry 15 से divisible होगा clear जैसे इसी number को देखा जाए तो 3 का rule क्या था add कर लेंगे सारे digits को 3 से divisible होना चाहिए और 5 के लिए last में 0 होना चाहिए तो यह 3 किसे भी divisible है और 5 से भी divisible है यह number so it means यह 15 से भी divisible होगा clear now come to the next rule that is of 11 देखो divisibility rule of by 11 ठीक है divisibility by 11 find the sum of the given digits in odd and even placed separately and if their difference is divisible by 0 okay the number is divisible by 11 देखो करना क्या है मान लो 11 के लिए मान लो एक number दिये 737 हमने क्या करना है जो even place पे है उसे add कर लेना है और जो odd place पे है उसे भी add कर लेना है जैसे उपर में last digit से odd लिख दो even लिख दो odd लिख दो फिर कोई number होता है तो even लिख देते है ठीक है करना क्या है जो odd places place पे it's not odd ये नहीं देखना है कि अरे भाई ये तो even number नहीं है 3 even number थोड़ी ये odd number है वो नहीं देखना है हमें places देखना है ये odd place ये even place ये odd place then even place फिर odd फिर even तो हमने क्या करना है जो numbers odd place पे है ठीक है तो sum of the sum of the digits at in the odd place places क्या क्या होंगे 7 7 14 done फिर the sum of the digit at even place तो भाई the sum of the digit digit at even place तो यहाँ पे देखो जरा गौर से even place पे तो बस 3 ही है तो चलो 3 sorry 3 ले लेंगे हम लोग ओके now क्या करेंगे difference find करेंगे इसका और इसका ठीक है difference 14 में से 3 को minus कर देंगे जो बड़ा वो उसमें से smaller वाले को minus कर देंगे okay so what we will get we will get 11 11 अब जो यह 11 जो डिफ्रेंस आए जो डिफ्रेंस आए उसे क्या करना है 11 से डिवाइड करना है क्या बता हो 11 11 से डिविजिबल है हां है it means यह number भी 11 से डिविजिबल होगा ठीक है एक example हम आपके बुक से बताते है ठीक है look at this example this one is asking tell me the number 13,244 is divisible by 12 sorry 11 है क्या यह number 11 से divisible तो हमने क्या करना है सबसे उपर में यहां लिख दो odd ठीक है even odd even odd अब जो जो number odd प्लेस पे यानि 4 प्लेस 2 प्लेस 1 the sum of the digit in the odd place 4 प्लस 2 प्लस 1 क्या है 7 digit at even odd place we don't have to see the number odd number या even number उससे कोई लेना देना नहीं पीछे से सुरू करो odd even odd even लिखना ठीक है numbers के नीचे यह उपर में odd even odd even करना सुरू करो ठीक है odd even odd even odd अब जहां जहां odd लिखा है हूं सारे digits को add करो 4 प्लस 2 प्लस 1 odd है ना add किया 7 आया ठीक है और जो even है यानि even के नीचे जिसके जिसके नीचे even है यह number 4 प्लस 3 7 हो गया ओके add कर लिए अब या तो difference 0 आना चाहिए या तो उन दोनों का difference digit at odd place और digit at even place के difference या तो 0 होने चाहिए ठीक है तो यहां देखो 0 या तो difference जो हो 11 से divisible होना चाहिए या तो 0 या तो जो difference आये वो 0 या तो 11 से divisible ठीक है तो वो number यानि यहां 0 आये difference तो भी यह number आपका 11 से divisible होगा याद रखना है ठीक है या तो 0 या तो 11 और 7 का divisibility rule हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे ठाइंक यू